और आज का फर्स्ट प्रश्न है कि बातचीत शीर्षक के रचनाकार कौन है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि बातचीत शीर्षक कहानी के रचनाकार कौन है। तो इस पाठ के जो रचनाकार हैं वह बालकृष्ण भट्ट जी हैं, आपको मालूम भी होगा। आप अपना आंसर जरूर टाइप करते चलेगा दोस्तों, इससे पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। तो इसके राइट आंसर हो जाएगा option number B Balkrishna Bhatt. और शमशेर बहादुर सिंह के बारे में बात करें तो इनके द्वारा जो पाठ लिखा गया था वह उषा पाठ को लिखा गया था। और यहाँ पे बात करें जगदीश चंद्र माथुर के द्वारा जो पाठ लिखा गया था दोस्तों वह ओ सदानीरा पाठ को लिखा गया था। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बात करें उषा शीर्षक कविता के रचनाकार कौन है, तो हम अभी ही बताए हैं कि उषा शीर्षक कविता के जो रचनाकार हैं वह सब शमशेर बहादुर सिंह जी हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही आंसर हो जाएगा। और बात करें ज्ञानेंद्र पति के बारे में तो इनके द्वारा जो पाठ लिखा गया था दोस्तों वह गांव का घर हो जाएगा, गांव का घर। और यहाँ बात करें सुभद्रा कुमारी चौहान के बारे में तो इनके द्वारा जो पाठ लिखा गया था वह पुत्र वियोग हो जाएगा, पुत्र वियोग। और जयशंकर प्रसाद के बारे में बात करें तो इनके द्वारा जो पाठ लिखा गया था वह तुमुल कोलाहल कलह पाठ लिखा गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही आंसर हो जाएगा। उषा पाठ के जो लेखक हैं वह शमशेर बहादुर सिंह है। और यहाँ बात करें कि अर्धनारीश्वर शीर्षक के रचनाकार कौन है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि अर्धनारीश्वर शीर्षक के रचनाकार कौन है। तो इनका जो रचनाकार हैं वो तो आप जानते ही हैं कि रामधारी सिंह दिनकर जी हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही आंसर हो जाएगा। और प्रेम के पीर के कवि कौन है, काफ़ी वीवीआई प्रश्न है दोस्तों कि प्रेम के पीर के कवि कौन है। तो आपका भी सही आंसर अब तक आ गया होगा कि जो जायसी जी हैं वह प्रेम के पीर के कवि हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ बात करें रोज कहानी के लेखक कौन है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि रोज कहानी के कहानीकार कौन है। तो इसके जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह हो जाएगा अज्ञेय जी, यानी कि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन यज्ञ जी, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। और नारीश्वर रामधारी सिंह दिनकर और मलयज्ञ के बारे में बात करें तो इनके द्वारा जो पाठ लिखा गया था वह हंसते हुए मेरा अकेलापन, और नामवर सिंह के द्वारा जो पाठ लिखा गया था दोस्तों वह प्रगति और समाज, प्रगीत और समाज पाठ को लिखा गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इनमें से कौन सी रचना प्रसाद जी की नहीं है, यानी कि कहने का अर्थ है जयशंकर प्रसाद की इसमें से कौन सी रचना नहीं है। तो आपको बताना है कि देवदासी, कामायनी, आंसू या झरना। तो जो झरना है ये प्रसाद जी की नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप अपना आंसर मिलाते चलिएगा। और यहाँ प्रश्न है कि पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी का नाम क्या है, इनमें से बताना है कि पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का कहानी इनमें से कौन है। तो अब तक आपका राइट आंसर भी आ गया होगा कि इसका सही आंसर हो जाएगा उसने कहा था, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और बात करें तिरिश पाठ के लेखक के, तो तिरिश पाठ के जो लेखक हैं उदय प्रकाश सिंह, और जूठन पाठ के जो लेखक हैं वह ओम प्रकाश वाल्मीकि जी हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और श्री कृष्ण ने किस पर आक्रमण किया था? क्या रावण पर, कंस पर, सहस्त्र बाहु पर, या डी है इनमें से कोई नहीं? तो कृष्ण के द्वारा जो आक्रमण किया गया था दोस्तों वह आक्रमण किया गया था कंस पर, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। राम के द्वारा तो रावण पर आक्रमण किया गया था, तो बी बी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे नाइन प्रश्न आपके सामने है कि इनमें से कौन सी रचना बिहार के है, कि सॉरी रचनाकार बिहार के हैं। आपको बताना है कि कौन से रचनाकार इनमें से बिहार के हैं। तो क्या शमशेर बहादुर सिंह, मोहन राकेश, रामधारी सिंह दिनकर या जगदीश चंद्र माथुर? तो अब तक आपका आंसर भी आ गया होगा कि जो रामधारी सिंह दिनकर हैं वह बिहार के हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बात करें तुलसीदास अपना पेट कैसे भरते थे? कविताएं करके, कथावाचन करके, या राम कथा गाकर, या श्री राम श्री राम का नाम ले लेके। तो जो तुलसीदास थे वह अपना पेट राम श्री राम का नाम लेकर अपना पेट भरते थे, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ बात करें शीर्षक शिक्षा शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है, तो अब तक आपका राइट आंसर भी आ जाना चाहिए कि शिक्षा पाठ के जो निबंधकार हैं वह कौन है। तो ये तो है जे कृष्णमूर्ति जी, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। उदय प्रकाश तो जानते ही हैं तिरिश पाठ के लेखक हैं, और मोहन राकेश के द्वारा जो पाठ लिखा गया था वह सिपाही की माँ, और मलयज्ञ के द्वारा जो पाठ लिखा गया था वह हंसते हुए मेरा अकेलापन। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे बारह नौ प्रश्न को देखेंगे कि गांव का घर कविता के कवित कौन है। ठीक, तो क्या ज्ञानेंद्र पति या जयशंकर प्रसाद, रघुवीर सहाय। तो गांव का घर कविता के कवितकार कौन है, तो इसमें से बताना है कौन है। ठीक, तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा ज्ञानेंद्र पति जी। और रघुवीर सहाय के द्वारा जो पाठ लिखा गया था वह अधिनायक पाठ को लिखा गया था। और बात करें जयशंकर प्रसाद के बारे में, तो इनके द्वारा जो पाठ लिखा गया था तो वह तुमुल कोलाहल कलह में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ बात करें ओ सदानीरा शीर्षक में किस महापुरुष की चर्चा है, तो ओ सदानीरा शीर्षक में बताना है कि किस महापुरुष की चर्चा हुई है। तो अब तक आपका आंसर भी आ जाना चाहिए था, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। भगवान श्री कृष्ण किस कवि के पूज्य थे? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि भगवान श्री कृष्ण जो थे वह किस कवि के पूज्य थे। तो जो सूरदास थे वह सही आंसर हो जाएगा सूरदास, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। और जूठन शीर्षक की विद्या क्या है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि जूठन जो पाठ है या शीर्षक कौन सी विद्या की है? ठीक, क्या कहानी, शब्द चित्र या आत्मकथा या डी है इनमें से कौन है? तो जूठन शीर्षक की विद्या जो है दोस्तों वह कहानी है, जूठन एक कहानी है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। और जूठन पाठ के जो लेखक है वह ओम प्रकाश वाल्मीकि जी हैं। जयशंकर प्रसाद की श्रेष्ठ कृति इनमें से बताना है क्या है? तो जयशंकर प्रसाद की जो श्रेष्ठ कृति है वह कामायनी है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर के साथ राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे बात करें कि निम्नांकित में कौन अज्ञेय का उपन्यास नहीं है, यानी कि इनमें से बताना है कि अज्ञेय का उपन्यास कौन नहीं है। तो अब तक आपका राइट आंसर भी आ गया होगा कि जो त्रिवेणी है ये अज्ञेय की उपन्यास नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ बात करें मुक्तिबोध का जन्म कहाँ हुआ था, तो मुक्तिबोध का जो जन्म हुआ था दोस्तों आपको बताना है कहाँ हुआ था। तो श्योपुर, श्योपुर यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बात करें कि मालती किस शीर्षक की पात्रा है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि मालती किस शीर्षक की पात्रा है, तो इसका राइट आंसर जो होता है दोस्तों वह रोज कहानी के पात्रा है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। और रोज के जो रचनाकार हैं वह अज्ञेय जी है, याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट प्रश्न है, और यहाँ प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सुभद्रा कुमारी चौहान की मृत्यु का कारण क्या था? महामारी, कार दुर्घटना, फांसी या गोली। तो इनकी जो दुर्घटना हुई थी, मृत्यु का कारण जो था वह कार दुर्घटना में इनकी मृत्यु हो गई थी, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पूछा गया कि रजनीश का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो रजनीश में क्या होता है दोस्तों कि इसमें रजनी, रजनी अजोर बड़ी मात्रा ई अस, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे बड़ी ई नहीं रहेगा दोस्तों, क्योंकि क्योंकि बड़ी यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग गलत हो गया है, ठीक, तो यहाँ पे बी के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे रजनी जो लिखा रहता है इस तरह से लिखा रहता है रजनी, और यहाँ पे छोटी ई अस इस प्रकार से रह, रहे रहेगा तो ही इसका राइट आंसर इस तरह से होता रजनीश, ठीक, तो इस तरह से राइट आंसर हो जाता है। ये हर्षिकार से रहेगा और ये ये भी हर्षी, ये हर्षई ई रहेगा, तो रजनी यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर कोई नहीं है, लेकिन यहाँ पे लगा सकते हैं ऑप्शन नंबर बी। तो यहाँ पे बोर्ड एग्जाम में यही क्वेश्चन आया था दोस्तों, तो यही क्वेश्चन वह बी ही राइट आंसर था उसमें, तो आप बी ही सही कर कर आइएगा। अगर इस तरह से अगर ऑप्शन नहीं रहेगा तो हर सही से नहीं रहेगा तो बी ही राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ प्रश्न ये तो आयादि संधि का उदाहरण उदाहरण है दोस्तों कि पावन, तो पावन का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो हम बहुत बार बताए थे कि जब वन एकले रहेगा यानी कि एकले नहीं रहेगा तो इसमें एक रहेगा एकले, और जब डबल एकले रहेगा पा तो इसमें डबल एकले रहेगा, ठीक। तो अब तक आपको समझ में आ गया होगा कि पावन का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो पौ जोर अन, पौ जोर अन, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और सत्कार, सत्कार का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो आप तो जानते हैं कि स और त में हलंत है, क्योंकि आधा यहाँ पे त है, तो त में हलंत यहाँ पे ओनली फॉर बी में है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बात करें विद्यालय का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो ये तो प्रश्न देखते ही आपका आंसर आ गया होगा कि विद्या, विद्या जोर आलय इसका सही आंसर होता है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है, इसका राइट आंसर हो जाएगा विद्या जोर आलय। और दिनेश, दिनेश का सही संधि विच्छेद क्या होगा, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आपको पता होना चाहिए कि जो दिनेश का सही संधि विच्छेद होगा, दीन, दीन तो यहाँ पे हो जाएगा, लेकिन इसमें बड़ी ई रहेगा और उसके बाद स रहेगा, क्योंकि बड़ी ई और अ जोड़ बड़ी ई बराबर होता है ए, बड़ा ए, ठीक, बड़ा ए नहीं, ओनली फॉर ए रहता है, ए रहता है, तो यहाँ पे दिनेश हो जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे दिनेश का सही संधि विच्छेद हो जाएगा। और यहाँ बात करेंगे कि उपसर्ग क्या है, तो हम पहले ही आपको बताए हैं कि उपसर्ग में पहला पद प्रधान होता है और प्रत्यय में अंतिम पद। तो आगमन, तो आगमन में अंतिम पद जो है गमन है, जो कि एक शब्द है गमन, जैसे घूमना हो गया, और आ, तो इसमें आ उपसर्ग है, तो आ के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा, B is the right answer for this question. अब पूर्णिमा का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो पूर्णिमा, तो इसमें हम बताएं कि जो अंतिम पद होता है वह प्रधान होता है, तो पूर्णिमा, तो पूर्ण तो यह एक प्रकार का शब्द होता है, लेकिन यहाँ पे हर्षिकार से ई है, तो यहाँ पे ई हर्षिकार से और माँ रहेगा, ईमा प्रत्यय इसमें लगा है, तो आप आसानी से इसे ज्ञात कर सकते थे। ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप आसानी से बिल्कुल ही प्रत्यय और उपसर्ग में कोई दिक्कत नहीं होगा, हम इतना आसानी से आपको बताएंगे कि ये कैसे आया। हर्षई से तो हर्षई से, दीर्घ से रहेगा तो दीर्घ से, तो इसमें ईमा ऊपर उपसर्ग है, तो पूर्ण जोड़ ईमा बराबर पूर्णिमा हो जाएगा। और यहाँ प्रश्न है कि जलज का कौन सा समास है, तो जलज आपको बताना है कौन सा समास है, तो जलज में जलज ये तो तत्पुरुष समास से अव्ययी भाव का यथाशक्ति हो जाएगा। द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होता है, जैसे दाल भात, भाई बहन, माता पिता, ये सभी द्वंद्व समास का उदाहरण होता है। देवालय, देवालय में कौन सा समास है, देवालय, तो देव जोर आलय इसका सही संधि विच्छेद होगा। लेकिन यहाँ पे देवालय, देवालय जो होता है वह तत्पुरुष समास होता है, तत्पुरुष समास के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा, यानी कि सी जो है वह सही आंसर हो जाएगा। लंबोदर, तो हम बहुत बार आपको बताए हैं कि जिनका अलग से पद प्रधान हो वह बहुव्रीहि समास के साथ इसका राइट आंसर चला जाता है। तो लंबोदर हम साधारण भाषा में किसको कहते हैं, हम गणेश को ही कहते हैं, जो यहाँ पे गणेश जो आया है वह अलग से एक पद प्रधान है, तो लंबोदर को हम कह सकते हैं बहुव्रीहि समास। और बहुव्रीहि समास का जो महत्वपूर्ण उदाहरण जैसे त्रिलोकी हो गया, गजानंद हो गया, और एक होता है पीताम्बर। पीताम्बर किसे, किसको बोलते हैं हम लोग? विष्णु को बोलते हैं। और त्रिलोकी किसको बोलते हैं हम लोग? शंकर से बोलते हैं। तो शंकर को बोलते हैं, तो ये तो बहुव्रीहि समास के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा। और यहाँ प्रश्न की रात दिन कौन सा समास है, तो हम पहले ही बताए थे कि जिसका दोनों पद प्रधान हो, बोथ पद जो प्रधान होता है, जैसे रात भी प्रधान है और यहाँ पे दिन भी प्रधान है, तो दोनों पद जिसमें प्रधान हो वो तो द्वंद्व समास के साथ इसका राइट आंसर चला जाता है। और द्विगु समास में क्या होता है, द्विगु समास में पहला पद जैसे चौराहा हो गया तो पहला पद संख्यावाचक हो जाएगा। संख्यावाचक कहने का अर्थ है गिनती का शब्द, जैसे संख्यावाचक हो, चौराहा हो गया तो चौराहा में प्रथम पद जो है वह उसमें चार का बोध हो रहा है जो कि संख्यावाचक है। जैसे पंचवटी तो इसमें पाँच का बोध हो रहा है, तो ये सभी द्विगु समास में चले जाते हैं दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और प्रतिदिन, तो दिनम दिनम प्रति, तो दी प्रतिदिन कौन समास है, तो प्रतिदिन जो यहाँ पे ये समास जो लगा है दोस्तों इसमें अव्ययी भाव समास लगा है। और यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। द्वंद्व समास तो जानते हैं दोनों पद पदार्थ बहुव्रीहि समास में अलग से एक अन्य प्रधान पद जो होता है वह प्रधान होता है, याद रखिएगा। और आग का पर्यायवाची शब्द क्या होगा, तो ये तो बहुत बार हम करा चुके हैं आपको सेशन में कि आग का पर्यायवाची शब्द क्या होता है। तो आग का जो सही पर्यायवाची शब्द हो-, होता है दोस्तों वह तो जाहिर सी बात है ऑप्शन को देखते ही इसका राइट आंसर आ गया होगा कि अग्नि इसका सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ बात करें ईश्वर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा, तो ये तो आपको ऑप्शन देखते ही इसका राइट आंसर आपका आ गया होगा कि ईश्वर का जो सही पर्यायवाची शब्द होता है वह तो परमात्मा होता है। शंकर को तो शिव जी को बोलते हैं शंकर, ये तो आप जानते ही हैं। देवेंद्र को इंद्र भगवान, आत्मा ये तो अलग हो गया। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और अंधकार का विलोम क्या होगा, तो जहाँ अंधकार रहेगा तो वहाँ तो प्रकाश भी होना चाहिए, तो अंधकार का, तो अंधकार का प्रकाश हो जाएगा, रात का दिन हो जाएगा दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ प्रश्न है कि अदेह का विलोम शब्द क्या होता है, तो अदेह का जो विलोम शब्द होता है दोस्तों, तो अदेह का विदेह, लेकिन सॉरी संदेह होता है, अदेह का संदेह विलोम शब्द होता है दोस्तों। और गोरा, गोरा का विलोम शब्द क्या होगा, तो गो, गोरा का जो सही संधि विच्छेद होगा वह काला हो जाएगा, गोरा काला तो जानते ही हैं, तो अदेह का संदेह हो जाएगा दोस्तों।
और यहाँ पे आप बात करें कि ठंडा, ठंडा का विलोम शब्द क्या होगा, तो आप जानते हो कि ठंडा का गर्म होता है, तो गर्म is the right answer for this question. और यहाँ बात करें दिवाकर, दिवाकर का विलोम शब्द क्या होता है, तो आपका तो राइट आंसर भी आ गया होगा दिवाकर का निशाकर, निशाकर is the right answer for this question, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। साधारण का विपरीतार्थक शब्द क्या, विलोम शब्द का है या विपरीतार्थक शब्द, तो ये तो एक ही होता है। और पर्यायवाची शब्द या समानार्थी शब्द का है तो ये तो एक ही होता है। तो विपरीतार्थक शब्द साधारण का पूछा है तो साधारण, तो साधारण का विपरीतार्थक वो तो असाधारण हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर के साथ राइट आंसर भी हो जाएगा। जिसका आचरण अच्छा है के लिए एक शब्द क्या है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है कि जिसका आचरण अच्छा है के लिए एक शब्द क्या होगा, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह सदाचारी हो जाएगा। B is the right answer for this question. और यहाँ प्रश्न कि जिसके पास धन हो के लिए एक शब्द क्या होगा, तो जिस जिसके पास धन होता है उसे तो निर, निर्धन कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ बात करें तिरालीसवें प्रश्न को देखते हैं कि घोड़ा बेचकर सोना मुहावरे का अर्थ क्या होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि घोड़ा बेचकर सोना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, तो निश्चिंत होना, यानी कि ऑप्शन यानी मान लीजिए कोई काम है, अभी तो आपका घोड़ा बेचकर सोने का समय नहीं है, आपको तो मेहनत करना है, तो जब आप परीक्षा दे लीजिएगा अच्छे तरीके से तो आप घोड़ा बेचकर सोइए या गधा बेचकर सोइए, वो तो आप पर निर्भर करता है, निश्चिंत होना उसे कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ प्रश्न है कि चैन की बंसी बजाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, ये तो देखते ही आपका आंसर आ गया होगा दोस्तों कि चैन की बंसी बजाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, तो इसका राइट आंसर जो होता है दोस्तों वह सुखी रहना, यानी कि चैन की नींद आना, यानी कि जब आप अच्छे से परीक्षा देकर आएंगे तो आप चैन की नींद लेंगे, यानी कि चैन का बंसी भी बजाएंगे, तो उस समय सुखी रहना इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ प्रश्न है कि राई का पहाड़ बनाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि राई का पहाड़ बनाना यानी कि छोटी बात बात को चढ़ा चढ़ा कर कहना, तो राई को पहाड़ बनाने मुहावरे का सही अर्थ होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे बात करें कि हाथ पांव मारना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि हाथ पांव मारना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, तो अब तक आपका राइट आंसर भी आ जाना चाहिए कि जो प्रयास करना इसका राइट आंसर हो जाएगा। हवा में बातें करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि हवा में बातें करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है। तो जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर सी को लगाए हैं बहुत तरक्की करना, हवा में बातें करना मुहावरे का सही आंसर हो जाएगा।
धर्म का विशेषण क्या होगा? धर्म का, तो धर्म का, धर्म तो ये तो विपरीतार्थक शब्द हो, हो गया, यानी कि विलोम शब्द, और यहाँ पे धर्म का विशेषण पूछा है तो धर्म का तो धार्मिक ही होता है दोस्तों, तो धार्मिक is the right answer for this question, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। और राष्ट्र का विशेषण क्या होगा? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि राष्ट्र का विशेषण क्या होता है, तो राष्ट्र का विशेषण जो होता है वह तो राष्ट्रीय ही होता है, यानी कि जो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय। चरित्र, चरित्र का विशेषण क्या होगा? चरित्र का जो विशेषण हो, हो, हो जाएगा दोस्तों वह तो चारित्रिक हो, हो जाएगा, चरित्रवान नहीं लगाएगा दोस्तों, चारित्रिक इस, इसका सही आंसर हो जाएगा चारित्रिक। ऑप्शन नंबर जो ए है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी तरह से महत्वपूर्ण सेशन आते रहेंगे ताकि बोर्ड एग्जाम में अब इससे बाहर एक भी प्रश्नोत्तर न जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। तो हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। Thank you.